तो दोस्तों, रेलवे counter से tatkal confirm ticket किस प्रकार से आपको लेना है या फिर आपकी जो tatkal ticket है किस प्रकार से आपको कंफर्म मिल सकती है, आज मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना है। तो देखिए दोस्तों, अगर कोई फेस्टिवल है या फिर कोई अदर सीजन है जहां पर बहुत ज़्यादा लोग इस स्टेट से दूसरे स्टेट में जा रहे हैं या फिर आ रहे हैं, और ऐसी कंडीशन में अगर उस रूट में बहुत कम ट्रेनें चल रही हैं, गिनी चुनी या फिर एक ट्रेन या फिर दो ट्रेन, तो ऐसे में ticket कंफर्म होने का बहुत ज़्यादा कम चांस होता है। और यहाँ पर अगर आप tatkal ticket लेते हो तो तत्काल भी लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, tatkal ticket counter से लेने का इसका टाइम होता है 11 बजे स्लीपर वालों का, और जो एसी वगैरह होती है उसका टाइम 10 बजे होता है। और अगर आपका स्लीपर है तो आपको 11 से पहले ही counter की line में लग जाना है अपना फॉर्म फिलअप करके। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो tatkal ticket है वो कंफर्म किस प्रकार से milegi. तो आप यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए कि आप जिस भी स्टेशन में जा रहे हो tatkal ticket लेने के लिए, और वहाँ पे अगर वो एक ही counter है और यहाँ पर लंबी line है, तो बहुत जा बहुत कम चांस होता है कि अगर जो फर्स्ट वाला line में लगा है इसका तो हंड्रेड वन परसेंट चांसेस होता है कि इसका जो ticket है यहाँ पर कंफर्म हो जाएगी। लेकिन line में लगा जो दूसरा बंदा है या फिर तीसरा बंदा है, इसका चांस बिल्कुल जीरो के बराबर है, क्योंकि यहाँ पर जो tatkal ticket का जो quota होता है लेने का, ओनली यहाँ पर ग्यारह होता है, और ग्यारह बज के अगर एक मिनट भी होता है तो ये पूरा का पूरा quota भर जाता है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है। तो दोस्तों, आपको कोशिश करना है कि जितने भी यहाँ पर counter है, मान लीजिए एक counter है या फिर दो counter है, फिर तीन या फिर चार, बड़े स्टेशन में चार चार या फिर पाँच पाँच यहाँ पर counter होते हैं। और जब भी आप tatkal ticket लेने जाते हो तो आप विचार करिए, सोचिए कि जो line में लगता है ना, line में आपका फर्स्ट में आपका चांस होना चाहिए, आप फर्स्ट में line आपका नंबर होना चाहिए। चाहे आप कुछ भी कोशिश करना पड़े, आपको फर्स्ट में ही line में लगना पड़ेगा, तभी आपकी confirm ticket होगी। तो line में फर्स्ट नंबर आने के लिए चाहे आप पूरी रात स्टेशन में आपको सोना पड़े, मच्छर से कटवाना पड़े, यहाँ पर नो प्रॉब्लम, लेकिन आपको line में फर्स्ट नंबर तो आना ही पड़ेगा। और मान लीजिए यहाँ पर चार counter हैं और चारों counter में आपका कोई भी यहाँ पर एक नंबर line में आ जाता है, तब भी आपकी जो ticket है यहाँ पर कंफर्म हो जाएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि कंफर्म अगर ग्यारह बज के एक मिनट से ऊपर होता है और जो line में दूसरा बंदा लगा है, इसका चांस यहाँ पर क्यों नहीं लगता है, क्योंकि यहाँ पर ticket लेने के लिए, हाथ चलाने के लिए जो कंप्यूटर में वहाँ बैठे हैं वो अकेले तो बैठे नहीं हैं। उस रूट में जितने भी स्टेशन पड़ती हैं, फिर जितने भी लोग वहाँ पर जाना चाहते हैं, सभी वहाँ पर जो counter होते हैं सभी वो लोग tatkal ticket book कर रहे हैं। आप अकेले तो हो नहीं कि आप अकेले को यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टेशन है जो कि tatkal ticket book कर रहे हैं। इस वजह से 11 बजे स्टार्ट होता है और ग्यारह बज के एक मिनट भी होता है ना, यहाँ पर जो तत्काल का कोटा है वो तुरंत ही फुल हो जाता है, जिसके वजह से दूसरा लाइन में लगा हुआ बंदे का चांस ही नहीं आता है। तो मैंने फाइनल क्लियर कर दिया कि अगर, और ये दूसरी बात ये है कि ये जो प्रॉब्लम है ये कभी कभार ऐसा होता है, ऐसा नहीं है कि आप हमेशा से ही आपको ये प्रॉब्लम आती है। ये प्रॉब्लम कब आती है, तब कोई फेस्टिवल होता है या फिर बहुत ज़्यादा क्राउड होता है, या फिर कभी कभार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं उस रूट में और ट्रेन एक ही है, तभी भी ये प्रॉब्लम होती है। अगर दो तीन ट्रेनें चल रही हैं उसी रूट में तब तो ये प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगी, लेकिन उसी रूट में एक ही ट्रेन चल रही है तो ये जो प्रॉब्लम है आपको देखने को मिल सकती है। और दूसरी बात ये है कि जब भी आप tatkal ticket के लिए लाइन में लगोगे ना तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा दलाल भी बैठे रहते हैं जो कि इधर उधर से कस्टमरों से पैसा लेते हैं। और पैसा लेने के लिए वो लोग क्या करते हैं कि एक से ज़्यादा फॉर्म वो लोग फिलअप करके रखते हैं और यहाँ पर पहले ही नंबर लाइन में वो लोग लग जाते हैं। वो लोग क्या करते हैं कि एक ही फॉर्म में वो लोग पहले से ही कंफर्म होते हैं कस्टमर की कि अच्छा आपको यहाँ से यहाँ तक जाना है और दूसरे बंदे को भी वहाँ से वहाँ तक जाना है। तो यहाँ पर नाम तो अलग-अलग हो सकता है, लेकिन उनका जो जाने का स्टेशन वो एक ही होता है। तो वो लोग क्या करते हैं कि एक ही फॉर्म में चार से पाँच नेम यहाँ पर फिलअप कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि ये लोग बंदा जो है दलाल है वो तो फर्स्ट टाइम में लाइन में लगा है, एक नंबर है, तो उसका जो चार से पाँच लोग एक ही ticket में आ जाते हैं। इस वजह से वो लोग बहुत ज़्यादा पैसा भी कमाते हैं, ब्लैक मनी। तो इन बातों को आपको खास करके ध्यान में रख लेना है। अगर दलाल लोग आपको डराता है, धमकाता है, तो आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है।